हिंदु धर्म में कई इसे रिखी रिवाज है जिनको कनने से भगवान की प्राप्ति होती है वो भगवान की करपा बरस्ति है इस बार सुम्वतिय अम्मावस पर दुल्लप सयोग बनने जा रहा है सयोग में पवित्र नदियों में इसनानादी करके दान पुन करने से पित्रों को मौक्ष मिलता है ऐसा भी कहा जाता है कि इस दिन सुम्वतिय अम्मावस पर इंद्रयोग जो बन रहा है उसमें दान अगर करेंगे तो दान का दस बुनाफल राप्त होगा इसलिए पुर्चेन माश शुक्रा नदिक पर भारी संका में शद्दल नहान करने आते हैं सुमतिय अमावस्या आठ अपरेल की दोहजार चोविस में आ रही है इस दिन विशेश योग बन रहा है इंद्रयोग बन रहा है चेत्रमास की अमावस्या यदि सुमती अमावस्या पड़ती है तो गरूर पुराण के अनुसार उसे इंद्रयोग की अमावस्या कहते हैं इस अमावस्या में किया हुआ दान पुन्यम हमें इंद्रपद की प्राप्ति करवा सकता है पुराणों के अनुसार इस दिन भगवान नारायन का और भगवान स्रीशिवजी महराज का पूजन कर अपने पित्रों को शांति प्रदान करवा सकते हैं यह जो इंद्र योग वाली जो सुमतिय मावस्या आ रही है इस दिन दान पुन्य करें गव को ग्रास दें पित्रों का विशेश तरपण करें इस दिन यदि हम पित्रों का तरपण करते हैं तो वह पित्र इंद्रपद को प्राप्त होते गरुपुराण के अनुसार ऐसा कर करने से हमारे पित्रू और हमारे जो इष्ठ देव हैं वो प्रसन्न होते हैं और हमें शुबफल की प्राप्ति होती है जैसरी कुछना